नमस्कर दोस्तों आपको दोस्ट स्वागे नमरशन में आजम बात करने वाले वड़प्रेस के कॉस्टम फिल्ड के बारे में या तो आप वड़प्रेस की कॉस्टम पोस्ट टैप भी कह सकते हो तो जनरली आपने देखा होगा कि कुछ ऐसे जो वेबसाट है इसमें आपको लाइव एक्जापल दिखाऊ इसमें से सबसे पहले हमारे वीपीड डॉट कॉम और हिंदी इसमें हमने यूज किया है वड़प्रेस की कॉस्टम फिल्ड तो आज आप वीडियो देखते रही आज मैं आपको जर्ट यहीं दिखाने वाला हो कि वाट इस वड़प्रेस कॉस अब तो सबसे पहले हम देखते हैं कि वड़प्रेस में ऐसे कर सकते हो चकुछ से सबसे पहले आप देखे लिए wefeed.com हमारी वेबसेट है इसमें आप देखोगे तो आपको ठेहर सारे कस्टमाजेशन मिलेगे जैने कि आप देखे प्रस्टनालेटी और सेलिब्रेटी की इसके बाद सोचल मिलेटी अकाउन इसके बाद कुछ प्रस्टनाल इंफ्रमेशन वगेर आप देख सकते हैं तो ऐसा नहीं इसमें यूज करना पड़ता है वर्डपरेस की कस्टम फिल्ड तो इसमें क्या होता है सबसे पहले बेकेंड में देख लिए मैं आपको सबसे बेले सबसरे के बेकर देखाई Arena ताकि आपको आसाने से समझ में की वर्डपरेस कटम फिल्ड जैसे की देखी मैं पोउस्ट पे कलिक करता हूँ और को कोषेकर लेगे जैसे कि देखिए टाइटल और पोस्ट की जो आपके कंटेन आपको दिखाड़ेगा लेकिन नीचे आप स्क्रोल करके तो आपको आसानी से समझ में आजएगा कि वर्टपर इसमें कॉस्टम फिल्ड क्या होती है जैके देखिए मैं नीचे स्क्रोल करता हूं तो इसमे पहले आपको एक option देखिए आपकी वर्टपर इसमें ऐसा option होगा cover इसका बाद नीचे स्क्रोल करोगे तो सब भी social media account इसका बाद नीचे आप जाता होगे फूलनेया निकनेम प्रोफेशन एज वगए तो पूरी information जैसे मैं यहां पर लिखके publish करोगा तो automatically ऐसे format में convert हो जा जैसे में personality की icon होगी इसके बाद cover photo इसके बाद इसकी पूरी information इसके बाद पूरी इसकी बायोग्राफी वगए तो आसके उडियों में आपको यह सिखाने के लिए और समझाने के लिए उडियों बनाया है कि wordpress में custom field क्या होता है custom post type होता है जैसे कि अगर आप wordpress में custom post type execute कर है जैसे में कोई भी post publish करूगा तो automatically ऐसी format में convert हो जाए इसके बाद एक और example में आपको देखाता हूँ हमारे हिंदी वर्जन का तो आपको ओलेड़ी पता है कि हमारे website की हिंदी वर्जन है तो इसमें क्या है देखिए आपको YouTube का वीडियो देखा देगा तो ऐसा तो नहीं यह हिंदी वर्जन है हमारे website का में जाता हूँ पोस्ट में और आपको दिखाता हूँ कि अगर मुझे वीडियो एमड़ करना है तो अब मुझे क्या करना है मुझे किसी भी वीडियो का जर्ष्ट आइड़ी एड़ करना है तो automatically वीडियो पुब्लिश हो जाएगा तो यह स पहले बताया तरह से example के तौर पर हम ले लेते हैं यह से कि मुझे कोई भी पोस्ट लिखने है पोस्ट के अंदर मुझे मेरी YouTube चैनल का वीडियो एमड़ करना है तो मैं क्या करना है तो मैं क्या करना है सबसे पहले पोस्ट लिख लोगा इसके बाद मैंने WordPress की custom field का यूश कर तो यह बिल्कुल सिंपल आसान में इसके मतले से आसानी से वर्डप्रेस की custom field तो यह बिल्कुल आसान है आने वाले ओडियो में आपको सिखना हूं का प्लग इन की मतले से किस तरह से आप अपनी WordPress की website में कॉस्टम फील का यूश कर सकतो हो इसके मतले से आसानी से आप अप आपनedd के व्यांद सेयान नहीं देखाता लेकिन वैने अने जया कि में आने वाले वीडियो में आपको सिखांगा किस तरह से वर्डप्रेस में आप कस्ट स्थम फील्ड या तो वर्डप्रेस Art लाइक और शेयर करें ताकि मुझे कॉन्फेटेस मिले कि आने वाले वडिम आपको डीटेल में जाहें जितना भी बड़ा वीडियो में आपको डीटेल में सिखोंगा कि किस तरह से वर्डप्रेस में आप कस्टम फिल्ड का यूज कर सकते हो यानिकि बेकेंड में आप सब्सक्राइब हो जाए तो बिल्कुल आसान है इस सिखने के लिए आपको मिशने के साथ कनेक्टेड रहना पड़ेगा थैंक्यू परोशिंटी शुड़ियो